यदि आपको फिशिला बगंदर की बिमारी है यदि गुद्देदार के अजोबजो में कोई फोडी होगे उसमें से रसी निकल रहा है तो बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है कि आपके मन में आएगा कि भाई कौन से डाइट टिप्स आपको फॉलो करने है क्या डाइट चाट रह लेकिन जब तक आप ओपरेशन नहीं करा तो तब तक आपको खाने बिन में क्या बदलाव लाने तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए सबसे पहली बद क्या आपको हाई फाइबर डाइट लेना है हाई फाइबर डाइट में आपको फ्रेश प्रेशन कम होगा टॉलेट में जोर कम करना पड़ेगा आपको रिफाइन फूड्स पैकेज फूड्स यानि कि बिस्किट्स फरसान गाठ्या कुकीज यह सब जो पैकेज वाले फूड्स आता है ब्रेड पाव पीज़ा यह सब में ज्यादा मैदा रहता है कबजी ज्यादा होता है तो यह सब पदास्तो से ओको दुूर एक पैसी फूडल और शॉल्टी फूड्स यानि कि मिर्ची वाली चीज़ेए और ज्यादा नमक वाली चीज़ें को ज्यादा दूर रहना है गरशाल आ Gang् biscuit पानी की मतरा आपको ज्यादा लेने हैं कम से कम दो तीन अलिटर पान चौकलेट से इसका सेवन आपको एकदम कम रखना है अगर चाई पीने की आदत ज्यादा है तो मैं आपको बताऊंगा कि वक्रों बगंदर की तकलिफ है तो थोड़े टाइम के लिए चाई और कॉफी का सेवन कम से कम कर दे तो आपके लिए अच्छा रहेगा तो यह थी वीडियो के कमेंट सेक्शन में टाइप कीजिए धन्यवाद वीडियो पर साने पर लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए यौर सबसे रिलाबल एल टिप्स के लिए